If 1 cm cube of cast iron weights 21 gram, find the weight of a cast iron pipe of length 1 meter with a bore of 3 cm in which the thickness of the metal is 1 cm. तो अगर हम देखेंगे अभी क्योशन क्या है हमारे पास में, तो हमारे पास में जो pipe होता है, वो pipe क्या है, cylindrical shape में होगा, है ना, तो cylindrical shape में हम पहले pipe draw करते हैं, ठीक है, तो यह हमारे पास में pipe होगया, अब यह pipe में board pipe है हमारे पास में, तो means इसमें internal radius और external radius दो चीज़े होगी, ठीक है, तो internal radius और external radius दो चीज़े होगी हमारे पास में, है ना, अब इससे हम समझते हैं, ठीक है, थोड़ा सा, तो हमें given है क्या, कि length 1 meter with a bore of 3 cm, है ना, तो bore 3 cm का meaning है कि यह जो हमारे पास में, बीच 1 cm, ओके, और हमें given है thickness कितनी है metal की, 1 cm, तो यह जो distance है, यह कितनी है हमारे पास में, 1 cm, तो अगर हम total distance दिखेंगे, तो यह बीच में center line होगी हमारे पास में, center line, तो इस center line की, उपर वाले distance कितनी हो जाएगी हमारे पास में, 1.5 cm हो जाएगी, तो अब question यह है, कि हम से पू weight करता है, तो यह पूरा हमारे पास में, जो cast iron pipe है, यह कितना weight करेगा, तो सबसे पहले volume देखेंगे, तो क्या होगा हमारे पास में, अगर मैं इसकी inner radius देखू, तो radius inner कितनी है हमारे पास में, तो inner तो हो जाएगी 3 by 2, which is equal to 1.5 cm, और outer radius क्यों हो जाएगी, उसमें हम देखे r square, r square is what, 2.5 square, outer radius के area में से हम inner radius के area सब्टेट करेंगे, तो है का 2.5 into 2.5, और इसमें से सब्टेट करेंगे 1.5 into 1.5, यह कहा है, यह तो area लिखा है, अब length कितनी है, 1 meter है, see, हमारा जो यह side से है, यह centimeter में थी, और length है meter में, तो उसे मैं centimeter में change कर लेता हूँ, तो जाएगा 100 centimeter cube, तो volume करता हो गया, यह, अब देखने है, पूरी value करेंगे, pi क्या होता है हमारे पास में, pi होता है 22 by 7, अब 2.5 into 2.5, यह करता जाएगा 6.25, तो जाएगा 6.25, okay, into, sorry, minus में कहाएगा 1.5 into 1.5, which is 2.25, और into में आ जाएगा 100, तो यहांसे volume में आ जाएगा हमारे पास में equal to 22 by 7 into 4 into 100, okay, now, यह हमारे पास में volume अगया centimeter cube में, अब हमसे weight पूछाए, तो weight कितना हो जाएगा हमारे पास में, तो weight is equal to, weight is equal to, हमें पता है, 1 centimeter cube का weight किता था 21 gram, तो 21 से multiply कर देंगे total, कितने centimeter cube volume है, तो यहांगा 21 into 22 by 7 into 4 into 100, तो 7 से divide करेंगे 3 times, और फिर आ जाएगा हमारे पास में 22 into 4 कितना हो जाएगा 88, okay, 88 into 3 is 264, तो यहांगा 26,400, यह हमारे पास में इतना gram weight हुजाएगा kg में convert करने से, तो जाएगा 26.4 kg, तो हमने क्या कराएगा, इससे 1000 से divide कर दिया, kg में convert करने के लिए gram को, तो जाएगा 26.4 kg, तो हमारा answer क्याएगा 26.4 kg is the weight of the road pipe,